जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप लोग कुशल मंगल होंगे और माता रानी से मेरी ये कामना है। चलिए मित्रों, आज हम चर्चा करते हैं सूर्य ग्रहण के बारे में, यानी कि 14 December 2020 में सूर्य ग्रहण पड़ रहा, पड़ रहा है और इसका 12 राशियों पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। ये सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में पड़ेगा और इसका किन किन देशों में पड़ेगा इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। राशियों पे क्या इफेक्ट है, देश पे क्या इफेक्ट रहेगा, इसके बारे में इस कार्यक्रम में डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, जो ये जो सूर्य ग्रहण है 14 December 2020 में जो पड़ रहा है वो भारत में अदृश्य है, यानी भारत पे ये नहीं दिखेगा। इसका कोई भी सूतक का इफेक्ट भारत में नहीं है। जो ये जो पूर्ण सूर्य ग्रहण है ये अमेरिका, खासकर South America, Atlantica, Brazil, Georgia, Limpa और में दिखाई देगा। तो कुल मिला के ये जो साउथ, जो ये सूर्य ग्रहण है ये तो साउथ अमेरिका में दिखाई देगा, साथ ही साथ साउथ और वेस्ट अफ्रीका में भी इसका आंशिक रूप से प्रभाव रहेगा, यानी आंशिक सूर्य ग्रहण साउथ अफ्रीका या वेस्ट अफ्रीका में भी दिखाई देगा। तो क्योंकि ये यूट्यूब चैनल है मित्रों और इसमें करीबन देश विदेश से अगर देखा जाए तो 5 लाख लोग जुड़े हुए हैं। तो ये जो कार्यक्रम है ये हमारे जो विदेश में हिंदू लोग भाई बहन जुड़े हुए हैं उनके लिए हम आज लेके आए हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जो पूर्ण सूर्य ग्रहण है वो यूएसए में उसकी टाइमिंग क्या है। अमेरिका में टाइमिंग देखते हैं तो अमेरिका के टाइम के अनुसार 14 December 2020 में दिन में एक बज के तैंतीस मिनट से ये ग्रहण शुरू हो जाएगा और अठारह अठारह तिरपन तक ये ग्रहण रहेगा, यानी कि एक बज के तैंतीस मिनट से लेकर छः बज के तिरपन मिनट तक शाम के ये ग्रहण रहने वाला है। इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो वेस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के अंदर देखा जाए तो वहाँ आंशिक यानी पार्शल सूर्य ग्रहण है, वहाँ पर इसका जो टाइमिंग है वो है शाम के छः बजकर पचपन मिनट से लेकर और शाम के सात बजकर सत्रह मिनट तक इसका विशेष प्रभाव रहेगा साउथ वेस्ट अफ्रीका के अंदर।
अब बात कर लेते हैं सूतक काल के बारे में। तो जैसा आप जानते हैं कि सूर्य ग्रहण जब भी लगता है उसका सूतक काल 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है। इसी प्रकार से चंद्र ग्रहण जब भी लगता है तो उसका सूतक काल शास्त्रों के अनुसार 9 घंटे पहले से शुरू हो जाता है। अब सूतक काल ऐसी अवधि होती है, ग्रहण लगने से 12 घंटे पहले शास्त्रों में कुछ कार्यों की मनाही कही जाती है, उसके बारे में चर्चा कर लेता हूं, क्योंकि ये मैक्सिमम जो सूर्य ग्रहण है अमेरिका को प्रभावित करेगा, खासकर साउथ अमेरिका को प्रभावित करेगा। जो साउथ अमेरिका में आने वाली जो जितनी भी सिटियां हैं उनको प्रभावित करेगा। तो उनको 12 घंटे पहले क्या करना है, और खासकर उनके लिए बता रहा हूँ जो भारतीय हैं, जो प्रवासी भारतीय हैं, तो उनके लिए क्या करना है, उनको उस समय पे 12 घंटे पहले यात्रा करना या कोई मांगलिक काम करना या कोई क्रय विक्रय करना, यात्रा करना वर्जित होता है। कोई भी शुभ काम करना सूतक काल में वर्जित होता है, यानी 12 घंटे तक आप कोई शुभ काम नहीं कर सकते। कोई चीज़ खरीदना, कोई चीज़ बेचना सूर्य ग्रहण से 12 घंटे तक वर्जित होता है। गर्भवती महिलाओं की यात्रा करना वर्जित होती है। तो ये सूतक काल में जो भी अमेरिका, साउथ अमेरिका में लोग रहते हैं उनको ये थोड़ा सा परहेज रखना पड़ेगा। और ग्रहण काल में वर्जित काम के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो सूर्य ग्रहण है ये दिन के एक बज के तैंतीस मिनट से लेकर और छः बज के तिरपन मिनट शाम तक रहेगा। और मोस्टली इस ये जो पूर्ण सूर्य ग्रहण है ये अमेरिका में ही है, खासकर साउथ अमेरिका में है। तो आपको ऐसे काम नहीं करने हैं जो कि शास्त्रों के अनुसार बताए गए हैं कि ग्रहण जब लग रहा हो तो उस समय पे आपको नग्न आंखों से ग्रहण को नहीं देखना है, पहला चीज़ ये। दूसरा, उस समय पे भोजन नहीं करना है और ग्रहण जब लग रहा हो उस समय पे सोना वर्जित है। हाँ, ग्रहण काल में जो शुभ काम होते हैं, मानसिक जाप अच्छा होता है, यानी कि आप ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप आप कर सकते हैं, ओम दुम दुर्गाय नमः का जाप आप ग्रहण काल के दौरान आप कर सकते हैं, या ओम नमः शिवाय का जाप आप कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के दौरान मानसिक जाप करना, चाहे आप बेड पे करते हैं चाहे आप मंदिर में करते हैं, मानसिक जाप करना अति श्रेष्ठ कर होता है, याद रखिएगा। तो आज हमने इस कार्यक्रम में आपको बता दिया है कि सूतक काल क्या है, सूतक काल क्यों लगता है, सूतक काल में क्या वर्जित काम होते हैं और ग्रहण काल के दौरान आपको क्या करना और क्या नहीं करना है, इसके बारे में भी हमने चर्चा कर ली है। अब बात करते हैं जो वृश्चिक राशि पे ये जो सूर्य ग्रहण पड़ा है, खासकर अमेरिका, साउथ अमेरिका और अफ्रीका में इसका ज़्यादा प्रभाव है। तो देखा जाए तो इससे क्या प्रभाव पड़ता है, खासकर अमेरिका के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो अमेरिका में जहां भी ये ग्रहण पड़ेगा वह ठंड ज़्यादा बढ़ जाएगी, पहला चीज़ ये नज़र आ रहा है। नौकरी पेशा वर्ग लोगों के लिए परेशानी लेके आ रहा है ये ग्रहण। साथ ही साथ चोरी या तस्करी की घटनाएं ज़्यादा पड़ जाएगी। पूर्ण ग्रहण का जो प्रभाव होता है वो 21 दिन तक होता है, यानी ग्रहण के बाद 21 दिन तक ये घटनाएं होने के योग बनते हैं। अब मित्रों ये चर्चा कर लेते हैं जो ये जो सूर्य ग्रहण है ये अमेरिका, साउथ वेस्ट अफ्रीका के अंदर 12 राशियों में किन राशियों के लिए जैकपॉट लेके आ रहा है, क्योंकि जब सूर्य ग्रहण लगता है तो सभी के लिए खराब नहीं होता है और बहुत कुछ लोगों के लिए खराब होता है और जिन लोगों के लिए शुभ होता है उनके लिए बहुत अच्छा शुभ होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों का रुका हुआ काम बनेगा इन 21 दिन के अंदर। वृषभ राशि की बात करें तो उनका, उनको अचानक धन लाभ होगा, उनका अचानक यात्रा का योग बनेगा। इसी प्रकार से मिथुन राशि के लिए देखा जाए तो मिथुन राशि के रोग में वृद्धि हो सकती है इस ग्रहण के कारण और वाद विवाद बढ़ सकता है। इसी प्रकार से हम कर्क राशि की अगर बात करें तो कर्क राशि के लिए यात्रा के योग नजर आ रहा है, शुभ समाचार लेके आ रहा है ये ग्रहण। और सिंह राशि की अगर बात करें तो सिंह राशि को धन हानि के योग नजर आ रहे हैं। कन्या राशि की बात करें तो कन्या राशि के लिए धन लाभ लेके आ रहा है सूर्य ग्रहण। तुला राशि की अगर बात करें तो तुला राशि के लिए खुशखबरी लेके आ रहा है ये ग्रहण। वृश्चिक राशि की बात करें तो वृश्चिक राशि के लिए स्वास्थ्य में परेशानी, स्थानांतरण के योग लेके आ रहा है। इसी प्रकार से धनु राशि के लिए बात करें तो उनको कोई ना कोई सरकारी कष्ट के योग नजर आ रहे हैं। इसी प्रकार से आ, मकर राशि की बात करें तो मकर राशि के लिए ये जो सूर्य ग्रहण है ये धन लाभ या धन से रिलेटेड कोई मॉनेटरी गेन आपके लिए लेके आ रहा है। कुंभ राशि की बात करें तो कुंभ राशि का रुका हुआ काम बनने के योग नजर आ रहे हैं। मीन राशि की बात करें तो मीन राशि के लिए स्थान परिवर्तन लेके नजर आ रहा है और साथ ही साथ कहीं ना कहीं आपका कोई रुका हुआ काम बन जाएगा। मित्रों ये राशि का इफेक्ट वही होगा जहां पर ग्रहण का इफेक्ट है और ग्रहण का इफेक्ट है साउथ अमेरिका के अंदर और साउथ और वेस्ट अफ्रीका के अंदर ज़्यादा है, तो यहीं पर जो ये राशि वाले जातक हैं उन पे ये इफेक्ट पड़ेगा। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।